If कि हमारी if category Adult formula के बारे मेंίζने लास्ट कोछ ने सीखवा क्या कि आफ फॉर्मूला कैसे अप्लाई की जाती है और क्या उसकी benefits बगारा है उनके ? हम us to text formula के बारे में बात करेंगे की है कि तक को कैसे handle करें इसके बारे में बात करें तो तो tax में सबसे प्रहुना होता है BATEX का, लेकि BATEX का formula हमारा India में उत्मा यूजफुल नहीं है, क्यों, मैं बताता हूँ, इसने मैं यहां पे 100 दिया तो और इस 100 को मैं यहां पे BATEX formula में लगाता हूं कि result आता है, क्या हे? अब इसके बारे में जानी कि क्या है तो बेसिक्टी एह 100 को वर्ड में लिखा गया है कैसे पता करोगे हैं इसके लिए आप अगर आप गुगल में जाएं ओए एक पता इसके डिखेंगे साहिए आपको है क्या करता है कि अमाउंड को वर्ड में नमबु वर्ड में कनवर्ड करता है, बात लएंग बेज हैं तो यह थाई लेंगिज है अब को आपको अजम आपको अटानलेट वां थाई आपके लिए समगरा है कि अधिए नहीं करता रहा है अधिक लेक्ट में ने कर दिया यह थाई आ रहा है और यहां अधिक लेक्ट में इसको इंगलिज लाइज में करने के लिए कोई ऐसा आउपस्ट आप समझें अधिक हाँ वी वी अमया को प्रफार्म के मतलत से हम कर सकते हैं तो कर सकते हैं हम आगे सिखाएंगा दुश्रा फार्मला में पास आता है क्यार क्लीन कोड बगड़ा होता है तो चलिए हम क्यार कोड फार्मला क्या करता है कि किसी भी करेक्टर का code जनलेट करता है जो कि आप यहां देक रहे हैं और कैर वापस इसको इसको पर करेक्टर में convert कर लेगा है Excel में क्या होता है कि हर मेंबर का एक sky value होता है और उस sky values वापस में code में convert किया जा सकता है अब इसका use क्या है हम आपको अभी थोड़ी दूर में समझाते हैं इससे पहले हम बात करते हैं च्रीम और क्लीन के बारे में क्या पर करने कभी हम आने पास data होता है जिसमें unwanted space होता है जिसके बीच में हुआ या क्यूला स्टू में होता है जिसे यार करे टरह दिलिग दिया और हो सकता है कि लागल नहीं होता है आसे unwanted space होता है तो ऐसे unwanted space को रिमूह करने के लिए हम क्रीम का YouTube करते हैं क्रीम अन्वांटेटद अन्वांटेट अश्लों करता है कि इसको रिमूव करता है इसका देख रहा है कि यहां पे सुजीत के बीच में यहां पे कई सारे स्पेस के रिखते हैं इसको रिमूव करके एक स्पेस यहां पर तक दिया है कि इसमें हम अगर करते हैं तो यहां हो रहा है लेकिन क्या है कि टी और के के बीच में एक हीडिन क्रेक्टर है का कि बता चलेका अगर डीम का फरमूला लगा क्या करता है किसी वी सेल काài के अंदर में क्या टाइब है इसने बताया कि टाइब है सी नाइटीन के अंदरम ट Ground क्रेक्टर है बट आप मैनुवलृ देखेंगे तो आपको यहां पे एक क्रेक्टर हीँ दीखेगा दीक है से तो यहार में क्या हो बार घ्राइब से टेहने है अगर आपक पास एक्सपी होता तो देखते हैं आप T और K के बीच में एक box के अंदर question mark लगा होता है यह बोलते हैं non printable character ऐसे character जो visual नहीं होते हैं यह होते हैं अब ऐसे character को remove करने के लिए हम इस्तमाल करते हैं clean का formula clean formula ऐसे character को remove कर देता है अब यहां पर lean अगर हम लगाते हैं तो देखेंगे कि अभी जा रहा होते हैं तो character को इसमें remove कर देखें अब इसमें next हम चलते हैं तो next इसमें आता है कि हमें तो T और K के बीच में space जाही है था तो यह फिर separator नहीं रहा separator में दिक्कत होगी तो हमें separator भी चाहिए होगा तो separator के लिए हम क्या करेंगे हम इस पहले चीज को जानना होगा कि किसी भी character में किसी भी character को another character से replace कैसे इसे मैं यहां पर जो non printable character है जो hidden character है उसको हमें remove करना है space से या जो भी separate पर मुचा है उससे तो पैरे चीज को जानना है यह कैसे होगा तो उसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर यहां पर हम substitute को फार्मा लगाएंगे substitute select करेंगे और यहां पर हमने बोला कि dot को क्या करना है तो डाइस कर देंगे तो ए जीवन के अंदर में जो भी dot होंगे उसको डाइस में convert कर देंगे अब यहां पर बात आती है कि इसमें और क्या क्या हो सकता है तो इसमें आगर आप क्लिक करेंगे यहां देखेंगे कि लास्ट में एक instance नमबर है हमने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि कोई भी फॉर्मॉला आप अपलाई करते हैं तो उसमें जो है बड़ी ब्राइकेट होती है तो अगर इसके सेंटेक्स में अगर बड़ी ब्राइकेट लगी है इसका मतलब है कि वो ऑक्सनल है वो डाला जवरी नहीं है बड़ डाल भी सकते हैं कि तो यहां पर अगर मैंने वांग दे दिया तो क्या किया इसमें सिर्फ पहले डॉड को डैस में कंवर्ड कि בפर कि अगर आप ढालेंगे तो पोजीशन जाना डालेंगे मैं दो डाल हिया तो इसमें दूसरे डॉड कर पोजीशन ठाल सकते हैं और आपर पोजीशन नहीं डाला तो जितना है सबि इसमें को P Lets सुपना है सब को ask जर टेक्स्टों सब कर देला हुँ है तेक्स्ट फिर देना होता है कि उसमें कौन से टेक्स को किस टेक्स से रिपलेस करना है अगर अगर मैं इसके अंदर गया और कॉमा करके पोजिशन दा दिया तो मैं इसमें कर दिया तो सबस्चूट करता है सब्सचूट अब क्या करता है कि सब्सुutी ज़ादा की किसीगी टेक्सको सुबीट्स तो रिप्लेश टू इस फौर्मॉला करता डिप्लेश है कि 스 को कर सकले प्लेश है किसी भी टेक्स को यह लिए आख हमने बला की चौथ्य से एक करेक्टर को रिप्लेश कर दो किमें डैस अब भलोगे इसलिए क्या किया तो substitute formula के अंदर position देना होता है हमने बोला कि बहुत चौ थे तो 1,2,3,4, 4 से एक connector को dash बना दे तो इसको इससे मतलब नहीं है कि इसके अंदर कितना text दला हुआ है तो इसने just replace कर दिया clear है हाँ ठीक है नहीं तब दिक्कत हो किसे तब आपको substitute कीजिए करना है तो ओ किजिए और आपको position के हिसाब से करना है तो replace दो formula आपको इस लिए गया है तो आप आपको इसमें से सिर्फ नंबर एग्जेक करना है और नंबर हो सकता है बहुत साए डिजित का क्या तीन डिजित का भी हो तीन सो का तो चाट डिजित इसमें बढ़े है तो मैं क्या करूंगा कि यहां पर formula लगा होंगा और मैं बोलूगा कि इसमें जाओ और इसमें से आपको लिखाओ यहां पर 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 यहां पर substitute formula नहीं चलेगा न, तो यहां पर आपने देखा कि आपका position fix है, कि चार लेटर और एक dash, तो यहां पर हम replace लगाना आएगा कि replace, और replace में हम इसको select करेंगे, और हम बोलेंगे कि एक से लेके past character को blank कर दो, हो गया? तो replace कुछ से मतलब नहीं है, कि लेटर क्या है, बस इसको पहले से लेके past count करके replace करदेंगे, समन्हें आगे आपको कि कैसे use करेंगे? अब हम बात करते हैं, यहां पर कैसे करेंगे? क्योंकि यहां पर हम substitute का formula लगा हैं, क्योंकि contain की साब से चलना है, अब मैं यहां पर, अब alt, enter तो नहीं लिख सकता हैं सब, क्या? क्योंकि यह जो सुजीत और कुमार के बीच में जो gap है, वो तो हमने alt, enter से किया था, किसी भी लिटर में कर सकते हैं, जैसे हमने यहां पर alt, enter किया, और कर सकते हैं, पर फॉर्मूला में alt, enter तो नहीं लिखेंगा, तो वहां पर हमें एक care and code का formula support करेगा, जैसे कि हम किसी एक cell में, किसी भी एक cell में जाएंगे, alt, enter, paste कर देंगे, और फिर हम इसका code बता करेंगे, इसका code क्या है, sky value में, तो पता चला 10 code है, मतलब कि अकर मैं care के अंदर में 1 जी लिखूँ, तो यह दोनों ब्रावर होंगे, यहां हम substitute का formula apply करेंगे, select करेंगे name को, और यहां देंगे care10, और इसमें हम देंगे replace with space, और enter बारेंगे तो आपके सामने आ जाएगा, बना गया, जैसे कि हम कोई भी letter लिखते हैं, चाहे कोई भी special character लिखते हैं, किसी भी तरह का letter लिखते हैं, तो इसका sky value पे एक position है, system उसमें code से जानता है, वो code formula हमें बता देता है कि भाई, इसका एक code है, इसका एक code है, इसका code 10 है, समझके हैं, और हमारे पास एक care का formula है, जो इस code को वापस character में convert करता है, मतलब कि अगर मैं यहाँ पे care के अंदर 65 डाल दूँ, तो आपको यहाँ पे a so कर दाएगा, क्योंकि हम formula में direct उस word character को type नहीं कर सकते हैं, तो वहाँ पे हम, हमने care formula है के अंदर में उसका code 10 डाल लिया, जो कि हमने यहाँ से care code formula से हमें 10 पता चली गया है, तो यह चीज आगे चलती है, आपके पास अगर कोई ऐसा आपके data कुछ ऐसा character आया, जो keywords से आप type नहीं कर सकते हैं, उसके लिए a method आप अपना सकते हैं, सब को समझने आ गया, किसी वह किसी तरह डाउट है, सब लगना क्लास में नहीं है, कहीं और सोच रहा है आपकुछ, बेट किजिए रवाण आने में यह गंटे का आधे गंटे का टाइम है, तेम जो है, एक रैप टेक्स का code है, जिसको हमने code formula से पता किया है, जो भी letter आप type करते हैं, हर letter का Excel के अंदर में एक code होता है, उसको sky value बोलते है, American Standard Integative Language करके उसका perform होता है, एक चार्ट है, जिसमें हर letter के लिए एक number dedicate किया है, ताकि Excel यह पता कर पाता है कि कौन सा caps letter है, और कौन सा small letter है, इसी code की मदद से पता करता है, अगर आप caps को करेंग में तो कुई और आएगा, और small number कुछ और नमबर आएगा, हर letter जो keyword में आप type कर सकते हैं, जो भी character इस Excel में type होता है as a character, सबका एक code इस Excel में defined है, और सिव एक Excel ही नहीं, आप किसी Java जितने भी programming languages हैं, सम्मी applicable होता है, तो हाँ, दूसरी चीज़ है कि यह क्या बात, क्या है कि जो हम A, जो crab के scribe करते हो, किसी shortcut से करते हैं, किसी key नहीं हमारे पास उसका कोई, जैसे कि A, B, C, D, I, तो हम inverter को वाम A लिख देंगे इस तरह से, इस तरह से लिख देंगे, कि रैप टेक्स है, उसका code हमने पता कर लिए, अब इस code पर आगा हम care formula में डालेंगे, तो सेम आएगा, इस सेम चीज़ हमने यहां substitute में किया, कि C 19, care 10, और फिर हमने बुला इसको space से replace कर, क्योंकि मैं यहां पे, इस तरह से type नहीं कर सकता नहीं, कि अब आएगा, दिल पे मत दिज़ेगा यहीं मजाग कर रहा हूं, कि दिल पे मत दिज़ेगा, ऐसी मजाग कर रहा हूं, तो आफिन बात करते हैं, इसलिए सब करना परता है मजाग क्योंकि पता नहीं, जो आप लोग तो सामने वीजबल बैठे हो नहीं न चौक पेके माल वो सर पेर तो तो आपके हसी तो कि नहीं आप जागड़े हैं करना बढ़ता है सर अब आगे बढ़ते हैं इसके आगे पर सिल में अब इसमें कुछ फॉर्मले हैं जिसे की हम बात करते हैं ज्वाइन की जरसे मैंने यहां पर अगर सुधीत और कुमार अलग-अलग सेल में लिखा हुआ है मुझे एक सेल में कॉनकनेट करना है जब कि मुझे एक साथ इस तरह से लिखा हुआ चाहिए उस केस में हम फॉर्मला से कैसे करेंगे उसके दो तिन तरीके हैं पहला तरीका है कि आप यहां पर कॉनकनेट का फॉर्मला जो की बहुत ज़्यादा फेमस है वह आप ले सकते है कि इसकता है जया कि आरा आप को जोड़ना है तो आप सम यूज़ कर सकते हैं सम और लेकिन आप और प्लस का इसामेट ले सकते हैं प्लस का है simble है ऐसी गॉंकत रांडस टाकर हो गया था हम एन्ट परसेंट हमारा दानने के लिए डाल जाता है और हमने ऐसा ही यहां पे किया तो शुझीत को मारा आ गया तो यहां पर अगर आपके पास ओफिस 365 है और या फिस 2019 है लेटेस बर्जन तो आपके पास दो फॉर्मुला एक अगर आपने यहां पर टेक्स ज्वाइन का फॉर्मुला अपला लिया तो आप इसको कमाइन कर सकते हैं मैंने बोला कि कॉमा दे दो और क्या स्पेस को इंग्नोर करना है और हमने यहां पर टेक्स का रिंज ले लिया और यह फीचर अप्डेटर बर्जन में है और आपके आपके पास अप्डेटर बर्जन हो अगर ना हो तो में पास पांच लाइसेंस हैं आप फॉर्ट फिप्टी देके प्रचेस कर सकते हैं मंद्ली कि ऑफिस त्री सिस्टिवाई को कि अब सब कि अब तो ठीक है कि सब्सक्राइब करें अगर्णी अब और सब्सक्राइब करें जोड़ने का है और ग्रम का क्या वोड़ा है आपकी कैजी वाली काम में कैजी आएगी तो नहीं जब एक सिल के अंदर है मैं जब टांस्पोस्ट कब होता जो अलग अलग उसको रोटेट कर देते है आप आप ओडेशन का पार्ट है उस सेपरेशन का पार्ट है प्राव्म हो ठीक है कि अब यह प्राव्म है कि आपके पास अफिस लेटेशन करोगे उसके बाद नहीं होगा तर दिक्क्त हो जाएगी एक-एक करना काफी जदा प्रॉलम की एट करेगा तो इसके भी कुछ बहुस सारे तरीके हैं जो कि हम आये क्लास में बताऊंगा लेकि अब उसके ब्राव्म ह जैसे कि अगर आपके पास कोई डेट है हम यहाँ पे डेट ले लिया अब इन दोरों को मुझे जोईन करना है जैसे टू मैं 31 से लेके 4 तक का कोई इस तरह का मैं चाहता हूँ है तो अब मैंने इसको सेलेक्ट किया कॉन का डेट या या जोईन कुछ भी लेलिया हमने और य अब यहां पर एंटर मार्ग प्रॉलम मिलेगी आपको अब आपका डेट नम्मर में आ गया अब 43-421 दिन कोकि कंप्यूटर जो है डेट को दिन में स्टोर करता है आप तो समझ जाएंगे बढ़ आपके बहुत तो ही समझेंगे क्या है तो यह प्रॉलम हांगे अब यहां में प्रॉपर डेट देना पर होना चाहिए तो उसके लिए पहले आप क्या करें टेक्स का फॉर्मूला अपलाई करें और टेक्स की फॉर्मूले में एक प्रॉपर फॉर्मेट दें कि किस फॉर्मेट में आपको चाहिए तो हमां चाहिए db-mnm-yyy और फिर आप एंटर दो दो और इसको भी same procedure को follow कर दो और फिर इसको coordinate कर लो तब देटाएगा अब रोसर दो आपने अलगर कर दिया एक साथ होना चाहिए था तो चलिए एक साथ हम आपको दिखाते हैं तो जहां हमें d22 लिया है d22 को लेंगे हम text formula के अंदर और इसमें करेंगे dd-mm-m custom formatting के सारा core यहाँ अपलाई कर सकते हैं ऐसे c22 को भी हम text formula के अंदर दाल देंगे और text का format देंगे इन्वर्टर को माह में dd-mm-m अंदर मार देंगे आपका date आपको मिल जाएगा समझना आई गया तो दो date को join करना ही मुस्किल होता है इस तरह से percentage आपको है कि 20% and 30% आपको join करना है आप जहां चाहते हो कि rate आपने ऐसा text हो आपने दे दिया 2% यहाँ आपने दे दिया आपने 30% आपने 30% आपको दिख रहा है इसमें होगा 0.0% आप कुछ लोग सोच रहे होंगे कि कोड हमें पता कहां से चलेगा सोच रहे हैं कि आप लोग कुछ ऐसा कुछ आप सोच रहे हैं तो पहले बताइए कि आप हमारी class सुरू से जॉइन किये या आज से जुरू कर रहे हैं से जुरू कर रहे हैं स्क्रेंक कंड्स था कर दिया और कंट्रोल डी कर दिया और कंट्रोल डी कर दिया तो यहां आप बुलें कि ए फॉर्मिट कहां से आएगा तो इसके लिए आपको और राइट क्लिक कीजिए फॉर्मिट सेल पर जाएए और नंबर पर आईए तस्टम यह सारे फॉर्मिट है ठीक है जो यहां दिख रहा है वहीं वहां पर चेप दीजिए तो अभी आपनों क्या किजिए सर इस सारे चीज की प्रैक्टिस कीजिए रिकॉर्डिंग आपनों रिकॉर्ड किया हुआ जिन्हों रिकॉर्ड नहीं किया और मैं रिकॉर्डिंग प्रवाइड कर दूंगा 15 से 20 मिनट में प्रैक्टिस कीजिए अगर कोई प्रॉलम होती है तो कॉल कर लीची का फोटी मटी प्रॉलम के लिए बड़ी प्रॉलम के लिए कल डिसकस करें तो कर हम आपको टेक्स्ट वर्मले की पार्ट 2 को पढ़ाएंगे